Welcome back, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। और आज फिर एक जबरदस्त बहुत हाईली डिमांडेड टॉपिक आपके साथ शेयर करने के लिए आया हूं। आज का टॉपिक जो है वो है वेट लॉस पे। मजा आ गया होगा, बांछे खिल गए होंगे कि वेरी गुड, आज मजा आने वाला है। और सच में मजा आ जाएगा क्योंकि मैं आपके साथ एक ऐसा फॉर्मूला शेयर करने जा रहा हूं जो अक्सर हम लोग अपने उन पेशेंट्स को बताते हैं जिनको भार कम करने की जरूरत होती है। क्योंकि मेरा काम है उन तमाम लोगों की मदद करना, उन तमाम बुजुर्गों की मदद करना जिनको घुटनों के ऑपरेशन के लिए बोल दिया जाता है। तो जब 100 किलो का इंसान हमारे सामने आता है तो हम हमेशा कहते हैं आप अपना भार घटा लीजिए, घुटना अपने आप ठीक हो जाएगा, बाकी की 10-15% की रहती सहती कसर तो हम पूरी कर ही देंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। उस केस में फिर हम उनको वो फॉर्मूला बताते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और बड़ा कमाल का, बड़ा गजब का और आसान फॉर्मूला है। और अच्छी बात यह है कि वजन कम करने के साथ साथ अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, कब्ज की समस्या है, पेट साफ अच्छे से नहीं होता, आंतड़ियां साफ नहीं होती हैं, उससे वो भी होगा। क्या बात है, कमाल हो गई। और अच्छी बात एक और भी है, ये जरूरी नहीं है कि आपको कितने महीनों तक लेना है। जब आपको लगे कि मुझे अब मेरा 6 किलो, 8 किलो, 10 किलो कम हो गया है, वही स्टॉप कर दीजिए, राइट। बहुत मजा आने वाला है। आज का वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है, चाहे घुटनों में प्रॉब्लम है या नहीं है, अगर वजन ज्यादा है तो इस फॉर्मूले को जरूर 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 आजमाइए। आजमाना क्या है, आप कर लीजिए, डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेंगे। और देखिए, अगर मैं मोटापे की बात करूं तो बहुत लंबा वीडियो बनेगा, क्यों, कहां, क्या, कैसे, कारण, ये वो तमाम लोग जानते हैं जिनका वजन इस वक्त बहुत ज्यादा है, जो लोग वीडियो देख रहे हैं, और उनको सबको मालूम है कि उनके साथ अभी क्या क्या तकलीफें वो झेल रहे हैं। मेरा काम है उन तमाम लोगों को सोल्यूशन देना, वही सोल्यूशन आपको अभी देने जा रहा हूं। वीडियो ज्यादा लंबा नहीं करूंगा, फटाक से सोल्यूशन पे आऊंगा। क्या करना है आपको, बाजार से किसी भी अच्छी कंपनी का त्रिफला चूर्ण ले आइए, किसी भी अच्छी कंपनी का त्रिफला चूर्ण लाके एक बॉक्स अपने घर में रख लीजिए। और आपको क्या करना है, रात को एक गिलास पानी, तकरीबन 200 ml पानी, ठीक है, उसमें एक चम्मच त्रिफला जो है रात को भिगो के सो जाना है आपने। सुबह उठ के उस त्रिफले वाले पानी को, त्रिफले समेत उसको अच्छी तरह से आपने उबालना है। तब तक उबालना है जब तक कि वो आधा शेष ना रह जाए। जब वो आधा रह जाए तो उसको छान लीजिए और थोड़ा सा टेम्परेचर उसका डाउन जाने दीजिए, थोड़ा सा, और उसके बाद उसमें 1 से 2 चम्मच शहद के डाल लीजिए। बढ़िया प्योर शहद लेके आइए, 1 से 2 चम्मच आप शहद के डाल लीजिए। डायबिटिक हैं तो शहद मत डालिएगा, बिना शहद के इस्तेमाल कर लीजिएगा, डेफिनेटली आपको भी रिजल्ट आएगा। ये आपने 2 चम्मच शहद के डाल के और उसके बाद सुबह सुबह खाली पेट आपको वो लेना है और सिप सिप करके लीजिएगा, आराम से एकदम सिप सिप करके आपने 15-20 मिनट में उसको खत्म करना है। और ख्याल इस बात का रखना है कि कम से कम 1 से 1.5 घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। और आप देखेंगे पहले पहले महीने में जो कम से कम हमने देखा है जिनका वजन कम हुआ है, कम से कम 3 से 4 किलो वजन लोगों का कम हुआ है। और अच्छी बात यह है कि पहले 2 हफ्ते के अंदर अंदर यानी 10 से 15 दिन के अंदर आपको ऐसा लगेगा कि मेरा वेट शायद कम हो रहा है, मेरी बॉडी जो है ना हल्की हल्की महसूस हो रही है, मतलब जो काम करने में भारीपन, सुस्ती, ये सब तकलीफें थी वो भी ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। और अच्छी बात यह है कि कब्ज का नामो निशान नहीं रहेगा। और आप सब जानते हैं कि त्रिफला के कितने फायदे हैं, त्रिदोष नाशक है, अंदर की पता नहीं कितनी बीमारियां निकाल देगा, साथ में आपको भी मालूम नहीं पड़ेगा। सब तरह से हर तरह से सेफ है, किया जा सकता है और रिजल्ट ओरिएंटेड है, आजमाया हुआ है। अच्छा लगे तो शेयर जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much. God bless you.